हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि Option Trading के अंदर कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन दोनों को कैसे बाय किया जाता है और हम लोग ये भी देखेंगे लाइव कि प्रॉफिट होता है या लॉस होता है। सो वीडियो में सस्पेंस बना रहेगा, वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के थ्रू इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है और अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर लेना है। डीमेट अकाउंट ओपन होने के बाद आपको लॉगिन कर लेना है और लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर एफ एंड ओ का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऑप्शन चेन दो ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं और दूसरा बैंक निफ्टी में भी। तो हम लोग यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी का ऑप्शन चेन ओपन कर लेते हैं क्योंकि मुझे निफ्टी फिफ्टी में ऑप्शन चेन के अंदर ट्रेडिंग करना है। तो यहाँ पर मैंने ऑप्शन चेन ओपन कर लिया है। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं लेफ्ट साइड में आपको कॉल प्राइस दिख रहा है, राइट साइड में पुट प्राइस दिख रहा है, बीच में है स्ट्राइक प्राइस और यहाँ पर आपको स्पॉट प्राइस शो कर रहा है। ये निफ्टी फिफ्टी का ऑप्शन चेन ओपन है और तीन मार्च के कॉन्ट्रैक्ट के लिए हम लोगों ने यहाँ पर बाय और सेल करना है। यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट होता है सर एक्सपायरी के लिए। तीन मार्च का एक्सपायरी है, दस मार्च का एक्सपायरी है, सत्रह मार्च का एक्सपायरी है। ये जो पूरा कॉन्ट्रैक्ट अगर आप खरीदेंगे तो तीन मार्च तक ये एक्सपायर हो जाएगा। और आज कितना तारीख है, दो मार्च, यानी कि कल इसका एक्सपायरी है और आज हम लोग बाय और सेल दोनों करके देखेंगे क्या होता है प्रॉफिट और क्या होता है लॉस। तो यहाँ पर मैं खरीदना चाहता हूँ कितना, सत्रह हजार तीन सौ पचास के लिए मैं खरीदना चाहता हूँ, ठीक है। यहाँ पर प्राइस कितना है सत्रह हजार तीन सौ पचास और इसका प्रीमियम कितना मुझे पे करना पड़ेगा, चार दशमलव पचास रुपए, पैंतालीस रुपए, ठीक है ना, यानी कि साढ़े चार रुपए के आसपास मुझे पे करना पड़ेगा एक क्वांट एक लॉट के लिए। यहाँ पर दोस्तों निफ्टी फिफ्टी के अंदर एक लॉट में पचास क्वांटिटी होता है, यानी कि मिनिमम आपको पचास क्वांटिटी खरीदना ही होगा। और पचास क्वांटिटी खरीदने के लिए आपको कितना पैसा की जरूरत पड़ेगा, अगर मान लो इसका प्राइस चार रुपए है और पचास क्वांटिटी है तो चार गुणित पचास यानी कि पाँच चौको बीस, यानी कि दो सौ रुपए का जरूरत पड़ेगा आपको। तो यहाँ पर हम क्लिक कर लेते हैं और जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको नीचे की तरफ बाय और सेल का ऑप्शन मिलता है। सेल में आपको बहुत ज्यादा मनी रिक्वायरमेंट का जरूरत पड़ता है, हम लोग सेल नहीं करेंगे, एज ए बिगनर हम लोगों को बाय ऑप्शन बाय करना है। तो यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको लॉट में खरीदना होता है। एक लॉट में कितने होते हैं, पचास क्वांटिटी। तो आपको पचास क्वांटिटी, अगर आप इसको इक्यावन बावन करना चाहेंगे तो नहीं होगा, डायरेक्टली ये पचास के मल्टीपल में होगा, हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपको क्वांटिटी बढ़ाना होता है अगर आप ज्यादा खरीदना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं एक लॉट खरीद के दिखाऊंगा आपको डेमो के लिए, ठीक है। ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है आपके लिए। यहाँ पर देखिए प्राइस में अगर आपको मार्केट प्राइस में चाहिए तो मार्केट में भी कर सकते हैं, क्लिक करके आप लिमिट में करना चाहते हैं तो लिमिट में भी कर सकते हैं। तो अगर लिमिट में करेंगे तो आपको बेनिफिट ये है कि आपका जो मार्केट प्राइस है बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है, तो आप लिमिट जितना लगाएंगे उसी प्राइस में आपको ये क्वांटिटी खरीदने को मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने लिमिट लगा लिया, कितना रुपए मुझे चाहिए, चार रुपये पैंतालीस पैसे चल रहा है, मुझे चाहिए कि चार रुपये पैंतीस पैसे आए तब मुझे खरीदना है, वरना इस कॉन्ट्रैक्ट को नहीं खरीदना है। तो यहाँ पर मैंने लिमिट डाल दिया, आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं इस लिमिट को, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिमिट डाल दिया है। अब सिंपली आपको बाय के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। मैंने यहाँ पर बाय पर क्लिक किया, बाय ऑर्डर प्लेस हो चुका है। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं डन पर क्लिक कर लेता हूँ। अब हमारा जो ऑर्डर है ऑप्शन ऑर्डर के अंदर ये प्लेस हो चुका है। जब भी ये प्राइस चार रुपये सत्तर पैसे चल रहा है ना, ये अगर चार रुपये पैंतीस पैसे तक आएगा तो ये हमारा बाय हो जाएगा, ठीक है। एक और ऑर्डर हम लोग प्लेस कर लेते हैं, ठीक है। एक्सप्लोर के अंदर आते हैं, फिर से हम लोगों को वहीं पर आना है एफ एंड ओ वाले में। इसके बाद निफ्टी फिफ्टी का ऑप्शन चेन ओपन कर लेना है। अब मैं यहाँ पर पुट ऑप्शन बाय करके दिखाता हूँ। तो मुझे पंद्रह हजार दो सौ पचास का पुट ऑप्शन चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं कितना चल रहा है इसका प्रीमियम पंद्रह हजार दो सौ पचास के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए पंद्रह हजार दो सौ पचास के लिए मुझे कितना पे, पे करना पड़ रहा है, चार रुपये अस्सी पैसे। तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया। अब आपको यहाँ पर फिर से सेल और बाय का ऑप्शन मिल रहा है। सेल नहीं करना है, बाय पर क्लिक करना है, बाय कर लेते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं क्वांटिटी खरीदना है कितना, इसमें भी पचास क्वांटिटी रहेगा एक लॉट में, तो एक लॉट ही हम लोग खरीदेंगे। मार्केट प्राइस में चाहें तो आप मार्केट प्राइस में भी खरीद सकते हैं, लिमिट लगाना चाहें तो यहाँ पर लिमिट भी लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिमिट लगा दिया कितना, चार रुपये साठ पैसे चल रहा है और मुझे चाहिए ये कितने में, चार रुपये चालीस पैसे में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब आपको बाय पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर बाय ऑर्डर भी प्लेस हो चुका है। अब सिंपली आपको डन पर क्लिक कर देना है। अभी यहाँ पर डैशबोर्ड में आप देखेंगे तो दोनों ओपन ऑर्डर में लगा हुआ है। अगर आपका ये ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है, प्राइस बढ़ जा रहा है, तो आपको इसको कम करने के लिए, मतलब इसको खरीदने के लिए आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, इसके बाद नीचे आपको कैंसिल और मॉडिफाई दो ऑप्शन मिल रहा है। आप चाहें तो इस कॉन्ट्रैक्ट को अगर नहीं खरीदना चाहते हैं, मन अगर बदल गया तो आप कैंसिल भी कर सकते हैं। मॉडिफाई मैं कर लेता हूँ क्योंकि मुझे खरीदना ही है, ठीक है, तो खरीदना ही है। तो यहाँ पर देखिए जो प्राइस चल रहा है इसको मैं हटा लेता हूँ और लिमिट जो यहाँ पर मार्केट प्राइस चल रहा है उसी प्राइस पर मैं आपको खरीद के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने पाँच रुपये डाल दिया, ठीक है। वैसे तो यहाँ पर प्राइस कम भी हो गया, चार रुपये अस्सी पैसे कर लेता हूँ और यहाँ पर कंफर्म चेंजेस पर कर, क्लिक कर देता हूँ। अब मॉडिफिकेशन रिक्वेस्ट हो चुका है, डन पर क्लिक किया और मेरा ऑर्डर जो है वो प्लेस हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं निफ्टी का तीन मार्च 2022 के लिए सत्रह हजार तीन सौ पचास का कॉल ऑप्शन डिलीवरी के लिए मेरा बाय हो चुका है। अब यहाँ पर आपको प्रॉफिट एंड लॉस भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पांच रुपए का प्रॉफिट हो चुका है, जो भी लॉस होगा वो भी आपको यहीं पर देखने को मिलेगा, ठीक है। सारा कुछ लाइव हो रहा है, आपके स्क्रीन पर हो रहा है। अब यहाँ पर इसको भी मॉडिफाई कर लेते हैं क्योंकि इसको भी बाय करना ही है हमें। तो यहाँ पर मैं मॉडिफाई पर क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, अब मॉडिफाई पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर प्राइस इंटर कर लेना है, जो भी प्राइस चल रहा है, ठीक है, मार्केट प्राइस चल रहा है उसी प्राइस पर आपको मिल जाएगा। चार रुपये अस्सी पैसे ही कर लेता हूँ, चलो, है ना, अस्सी किया और कंफर्म चेंज पर क्लिक किया। अब आपका ये जो ऑर्डर है वो भी प्लेस हो चुका है, ठीक है, डन पर क्लिक किया, मॉडिफिकेशन हो चुका है। और यहाँ देखते हैं ये बाय हुआ नहीं, अभी चार रुपये पंचानवे पैसे चल रहे हैं। बाकी यहाँ पर आप प्रॉफिट लॉस इसका देख सकते हैं, कुछ टाइम में ये भी ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा।
नहीं हो पाएगा तो फिर से आप मॉडिफाई कर सकते हैं। मॉडिफाई कर लेता हूँ और पाँच रुपये में ही मैं खरीद के दिखाता हूँ, ठीक है ना। पाँच रुपये में ही खरीदा, कंफर्म चेंज पर क्लिक किया, डन पर क्लिक किया। अब तो ये बाय हो जाना चाहिए। प्राइस इसका बढ़ता ही जा रहा है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, इसलिए ये बाय नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला ऑर्डर भी मेरा प्लेस हो चुका है, जो कि चार रुपये पंचानवे पैसे आ गए हैं और यहाँ पर मैंने लिमिट डाल करके रखा हुआ है पचास पाँच रुपये। तो यहाँ पर मैं रिफ्रेश करता हूँ, ये भी ऑर्डर हमारा प्लेस हो चुका है, बाय हो चुका है। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने सत्रह हजार तीन सौ पचास के लिए कॉल ऑप्शन भी खरीदा है और पंद्रह हजार दो सौ पचास के लिए पुट ऑप्शन भी खरीदा है। यानी कि मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो हमको यहाँ पर प्रॉफिट होगा, अगर मार्केट नीचे जाएगा तो हमको यहाँ पर प्रॉफिट होगा। और मार्केट अगर बहुत ज्यादा ऊपर और नीचे नहीं जाता है, अगर फ्लैट रहता है, ठीक है, कंसोलेट करता है वहीं वहीं पर, तो हमको दोनों जगह लॉस होगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी तो दोनों में लॉस चल रहा है, ठीक है, दस रुपए का लॉस मुझे हो चुका है अभी आपके सामने लाइव। अब हम लोग इसको वेट करेंगे कुछ देर और देखेंगे कि इसमें कितना प्रॉफिट और कितना लॉस होता है। तो दोस्तों जब तक मुझे कोई प्रॉफिट हो या कुछ लॉस हो उससे पहले मैं आपको यहाँ पर कुछ और डिटेल बता देता हूँ। तो यहाँ पर अगर आपको डिटेल चेक करना है कि आपने यहाँ पर इस वाले कॉन्ट्रैक्ट में कितना पैसा इन्वेस्ट किया है, ठीक है, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसके बाद नीचे की तरफ आपको पोजीशन का ऑप्शन मिलेगा, पोजीशन पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर पूरा डिटेल देखने को मिल जाएगा कि आपने तीन मार्च के लिए कॉन्ट्रैक्ट खरीदा हुआ है निफ्टी का, सत्रह हजार तीन सौ पचास के लिए कॉल ऑप्शन खरीदा है, पचास क्वांटिटी है, पचास क्वांटिटी आपने चार दशमलव अस्सी रुपए के भाव में खरीदा हुआ है, यानी कि टोटल आपका इन्वेस्टमेंट दो सौ चालीस रुपए है, ठीक है, और मैक्सिमम आपका दो सौ चालीस रुपए यहाँ पर लॉस हो सकता है अगर आपके फेवर में मार्केट नहीं रहा तो। अभी हम लोगों ने सेल नहीं किया है, यहाँ पर जीरो जीरो दिखा रहा है सब कुछ। और यहाँ पर रिटर्न में आपको रिटर्न देखने को मिलेगा कितना आपका रिटर्न चल रहा है करेंटली लाइव। तो यहाँ पर दो रुपये पचास पैसे का मुझे प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, अभी जीरो हो गया। तो इस तरह से आप यहाँ पर लाइव देख सकते हैं। अगर आप और भी सेल सेल करना चाहते हैं तो सेल कर सकते हैं, अगर और क्वांटिटी खरीदना चाहते हैं तो बाय पर क्लिक करके बाय कर सकते हैं। ये वो वाला सेल नहीं है जो आपने ये खरीदा है, इसको सेल नहीं कर सकते यहाँ पर, ठीक है, आपको एग्जिट करना होता है। यहाँ पर अगर सेल करेंगे तो फिर बाद में आपको बाय भी करना पड़ेगा, ठीक है, तो सेल आपको गलती से यहाँ पर नहीं करना है, बाय कर सकते हैं और ज्यादा, या फिर अगर इस कॉन्ट्रैक्ट को अगर सेल करना चाहते हैं मतलब एग्जिट करना चाहते हैं, ठीक है ना, तो कैसे करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, अब आपको यहाँ पर एग्जिट का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, तो आप एग्जिट करके इस कॉन्ट्रैक्ट से बाहर हो सकते हैं। अगर आपको लगता है कि लॉस बहुत ज्यादा हो रहा है तो आप एग्जिट कर सकते हैं। इसके अलावा और भी यहाँ पर कुछ चीजें हैं जो आपको जानना बहुत जरूरी है। अगर आप अपने लॉस को मिनिमाइज कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर आपने दो सौ चालीस रुपए इन्वेस्ट किया है, यहाँ पर भी करीब आपने दो सौ चालीस पैंतालीस रुपए लगभग इन्वेस्ट किया होगा, ठीक है, दोनों में आपने दो सौ ढाई सौ रुपए लगभग इन्वेस्ट किया है। अगर आपको लगता है कि ये पूरा का पूरा लॉस हमें नहीं झेला जाएगा, ठीक है, पूरा लॉस अगर आप झेलना नहीं चाहते हैं तो आप स्टॉप लॉस भी लगा करके काम कर सकते हैं।
स्टॉप लॉस कैसे लगाना है, मान लो यहाँ पर चार रुपए अस्सी पैसे चल रहा है, ठीक है ना, नब्बे पैसे चल रहा है, आपने खरीदा चार रुपए अस्सी में है, ठीक है, नब्बे चल रहा है, आपको प्रॉफिट हो रहा है। अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना है भैया अगर इससे कम होगा, यानी कि साढ़े तीन रुपए अगर हो गया, उससे भी गिर गया, तो यहाँ पर आपको ज्यादा लॉस होते जाएगा। तो अगर लॉस को कम करना है तो क्या करना होगा, स्टॉप लॉस लगाना होगा, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, अब नीचे आपको यहाँ पर एड स्टॉप लॉस का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको एस एल यानी कि स्टॉप लॉस ट्रिगर प्राइस डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको यहाँ पर स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा देता हूँ। स्टॉप लॉस यहाँ पर कितना लगाना है, इस अमाउंट से ज्यादा होना चाहिए और इस अमाउंट से कम होना चाहिए। तो चार रुपये पचासी पैसे चल रहा है, तो चार रुपये पचासी से कम यहाँ पर आपको डालना है, यानी कि आप हम डाल देते हैं कितना, तीन रुपये पचास पैसे डाल देते हैं, है ना। यानी कि तीन रुपये पचास पैसे से भी अगर गिर जाता है इसका प्राइस तो हमको ये लॉस नहीं झेलना है, वहां से हम लोगों को एग्जिट कर लेना है, ठीक है। और अगर ऊपर की तरफ जाता है तो हमें प्रॉफिट ही होगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर लिमिट प्राइस में हम लोगों को क्या करना होगा, इससे कम प्राइस डालना होगा यहाँ पर, ठीक है। तो लिमिट भी हम लोग डाल देते हैं यहाँ पर, लिमिट कितना डाल देंगे, तीन रुपए, तीन रुपए पचास पैसे से कम डालना है, यानी कि हम लोग पैंतालीस पैसे डाल देते हैं, ठीक है। यहाँ हम लोगों ने डाल दिया। अब इसका मतलब क्या होता है ये समझ लीजिए, यानी कि ये जो प्राइस चल रहा है चार रुपए पंचानवे पैसे, ये अगर तीन रुपए पचास पैसे तक आता है तो ये सेल हो जाएगा। अगर तीन पचास में भी अगर सेल नहीं होता है तो उससे और नीचे जाएगा, तो तीन पैंतालीस तक में भी सेल हो सकता है, लेकिन तीन पैंतालीस से कम में सेल नहीं होगा, है ना। यानी कि मिनिमम आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो कितना, तीन पैंतालीस का रहेगा। तीन पैंतालीस से ज्यादा आपको लॉस नहीं होगा। और तीन पैंतालीस से और तीन पचास के बीच में आपका ये जो ऑर्डर है वो प्लेस होगा। तो हम लोग यहाँ पर सेल पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हमने सेल पर क्लिक किया, सेल ऑर्डर प्लेस हो चुका है। अभी आपको डन पर क्लिक करना है और आपको ओपन ऑर्डर में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि आपका ऑर्डर जो है वो ओपन है, यानी कि लगा हुआ है, स्टॉप लॉस लगा हुआ है तीन रुपए पैंतालीस पैसे के ऊपर, ठीक है। और आपका अभी मार्केट प्राइस कितना चल रहा है, पांच रुपए पैंतालीस पैसे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट अभी ऊपर जा रहा है, इसलिए हम लोगों को कॉल ऑप्शन में प्रॉफिट होना स्टार्ट हो गया है, और मार्केट ऊपर जा रहा है इसलिए हमको पुट ऑप्शन में लॉस होना स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पर हमारा स्ट्रेटजी क्या रहेगा कि अगर मार्केट बहुत ज्यादा ऊपर जाता है तो यहाँ पर प्रॉफिट होगा, यहाँ लॉस होगा। डेफिनेटली यहाँ पर हम लोग को प्रॉफिट होगा, वहां पर हम लोग बुक कर लेंगे, जितना भी हम लोगों को प्रॉफिट होता रहेगा उसको बुक कर लेंगे, और बुक करने के बाद यहाँ से एग्जिट हो जाएंगे। और इसको हम लोग एग्जिट नहीं करेंगे, इसको हम लोग वेट करेंगे मार्केट गिरने का। अगर मार्केट गिर जाता है तो यहाँ भी प्रॉफिट हो जाएगा, अगर नहीं गिरता है तो यहाँ पर तो लॉस होगा ही होगा। तो यहाँ पर हम लोगों को जो प्रॉफिट होगा उससे हमारा ये वाला रिकवर हो जाएगा, ठीक है। I think आप लोगों को इस एग्जाम्पल वीडियो में आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।